कैसे हनुमान जी फंसे थे एक राक्षस के माया जाल में। लक्ष्मण जी की चिकित्सा के लिए हनुमान जी लंका से सुषेण वैद्य को सोते हुए ही घर सहित उठा लाए। सुषेण ने कहा, हिमाचल के द्रोणाचल शिखर पर संजीवनी बूटी नामक औषधि है, उसे सुबह होने से पहले ही ले आना चाहिए, तभी इनके प्राण बच सकते हैं। उनकी बातें सुनकर सबने आशा भरी आंखों से हनुमान जी की ओर देखा। वह तुरंत ही द्रोणाचल जाने के लिए तैयार हो गए। रावण ने सोचा कि किसी प्रकार हनुमान जी की यात्रा में विघ्न डाला जाए ताकि वह औषधि लेकर समय से न लौट सके। वह कालनेमी राक्षस के पास गया तथा उससे कहा, तुम ऐसी माया रचो कि लक्ष्मण के प्राण बचाने के लिए औषधि लेकर हनुमान समय से लौट ना सके। रावण की बातें सुनकर कालनेमी ने कहा, राम के दूत हनुमान को माया से मोहित कर पाने में कोई भी समर्थ नहीं है। मैं ऐसा प्रयत्न करूंगा तो मुझे निश्चित रूप से मृत्यु के मुंह में जाना होगा। उसकी बातें सुनकर रावण बहुत क्रोधित हो उठा। उसने कहा, कालनेमी, यदि तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो तुम्हें मेरे ही हाथों से मरना होगा। कालनेमी ने सोचा कि जब मरना ही है तो मैं हनुमान के हाथों क्यों न मारा जाऊं। यह सोचकर उन्होंने उसके रास्ते में एक बहुत ही सुंदर आश्रम का निर्माण किया। स्वयं मुनि का वेश बनाकर उस आश्रम में बैठ गया। हनुमान जी जब उस आश्रम के पास पहुँचे तब उन्हें बड़े जोरों से प्यास लगी। मुनि का सुंदर आश्रम देखकर उन्होंने सोचा कि यहाँ जल पी लूँ। वह शीघ्र ही कपटी मुनि कालनेमी के आश्रम में जा पहुँचे। उसको प्रणाम करके उन्होंने कहा, मुनिवर, मुझे बड़े जोर से प्यास लगी है, यहाँ जल कहाँ मिल सकेगा? कपटी कालनेमी ने कहा, रामदूत हनुमान, मैं तुम्हें जानता हूँ। तुम श्री रामचंद्र जी के प्यारे भ्राता श्री लक्ष्मण जी के लिए औषधि लेने द्रोणाचल जा रहे हो। मेरे इस कमंडल में बढ़िया शीतल जल भरा है, तुम इसे पीकर अपनी प्यास बुझा लो। हनुमान जी ने कहा, थोड़े जल से मेरी प्यास नहीं बुझेगी, आप मुझे कोई जलाशय बता दीजिए। कालनेमी ने उन्हें एक सुंदर जलाशय दिखाते हुए कहा, तुम वहाँ जाकर अपनी प्यास बुझा लो और स्नान भी कर लो। इसके बाद मैं तुम्हें दीक्षा दूंगा। उसकी बातें सुनकर हनुमान जी शीघ्र ही उस जलाशय के पास पहुंच गए। स्नान करने के लिए ज्यों ही वह उसके भीतर गए, त्यों ही एक मकड़ी ने उनका पैर पकड़ लिया। हनुमान जी ने तुरंत ही उसका मुंह फाड़कर उसे मार डाला। हनुमान जी द्वारा मारे जाते ही वह मकरी दिव्य अप्सरा का वेश धारण कर विमान में बैठकर आकाश में पहुंच गई। उसने हनुमान जी से कहा, पवन पुत्र हनुमान, एक मुनि के श्राप के कारण मुझे मकरी बनना पड़ा था। हे रामदूत, तुम्हारे दर्शन से आज मैं पवित्र हो गई। मुनि का श्राप मिट गया। आश्रम में बैठा हुआ यह मुनि कपटी घोर निशाचर है। उस अप्सरा की बात सुनकर हनुमान जी तुरंत कालनेमी के पास जा पहुँचे और कहा, मुनिवर, आप पहले मुझसे गुरु दक्षिणा ले लीजिए, मंत्र आप मुझे बाद में दीजिएगा। यह सुनाकर उसको अपनी पूंछ में लपेट लिया और पटक कर मार डाला। मरते समय कालनेमी ने अपना असली राक्षस का रूप प्रकट कर दिया। मुंह से राम राम कहा। इस प्रकार राम नाम लेने से उसका उद्धार हो गया। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।